नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं PRAKASH BHARTI ji द्वारा लिखा गया एक और मज़ेदार उपन्यास, ASLI MUJRIM।
Part three.
दिन दहाड़े खुली सड़कों पर घूमने में खतरा था। पुलिस किसी क्षण उसे दबोच सकती थी और पुलिस के हाथ पड़ने का सीधा सा अर्थ था फांसी का फंदा। वह बेचैनी से किसी टैक्सी का इंतजार करने लगा। संयोगवश जल्दी ही उसे टैक्सी मिल गई। वह पिछली सीट पर सवार हो गया। किधर साहब? युवक ड्राइवर ने पूछा। किसी खास जगह नहीं, यूं ही ड्राइव करते रहो। आप परेशान लगते हैं, ड्राइवर टैक्सी आगे बढ़ाता हुआ बोला। मैं कुछ सोच रहा हूँ। आप कवि या लेखक हैं? ड्राइवर ने गर्दन घुमाकर पूछा। नहीं, तुम अपना ध्यान सड़क पर रखो। आप तो नाराज हो गए साहब, मैंने तो यूं ही पूछा था। संजय को लगा ड्राइवर बातूनी होने के साथ साथ इस खुशफहमी का शिकार भी था कि वह बहुत ही समझदार था और अपनी उस समझदारी को जाहिर करने में फक्र महसूस करता भी प्रतीत होता था। वह सिगरेट सुलगाकर अपने अगले कदम के बारे में सोचने की कोशिश करने लगा। आप आराम से सोचना चाहते हैं साहब? ड्राइवर ने टोका। हाँ, क्यों? मेरी गाड़ी में ऐसा इंतजाम है कि आप खुद को एकांत में सोफे पर बैठा महसूस करेंगे। मतलब? ऊपर देखिए। संजय ने देखा, छत में विशेष आकार की कांच की मोटी शीट इस ढंग से फिट थी कि अगर उसे नीचे कर दिया जाए तो वो अगली सीट की पुष्ट पर पूरी लंबाई में छत तक फिट बैठकर दोनों सीटों के बीच पार्टीशन का काम कर सकती थी। अचानक उसके दिमाग में एक विचार कौन था और उसने उसी पर अमल करने का फैसला कर लिया। आराम और चैन अपने नसीब में नहीं है दोस्त, वह ठंडी सांस लेकर बोला। क्यों साहब? रहने दो, क्या करोगे पूछकर? आदमी ही आदमी के काम आता है साहब, मैं कुछ मदद कर सकता हूँ। मेरे घरेलू मामले में तुम क्या मदद करोगे? आप शादीशुदा हैं? हाँ। बच्चे? नहीं हैं, होते तो और मुसीबत होनी थी। आपकी नौकरी छूट गई है? नहीं। तब तो जरूर पत्नी से झगड़ा हुआ है। तुम तो काफी होशियार आदमी हो, संजय तारीफी लहजे में बोला। एकदम समझ गए। ड्राइवर तारीफ सुनकर खुश हो गया। झगड़े की वजह क्या थी, उसने जानना चाहा। रात दोस्तों के साथ पार्टी में फंस गया था, दो तीन पैक भी लिए थे। इस चक्कर में घर देर से पहुंचा और दुकानें बंद हो जाने की वजह से ड्राई क्लीनर से उसके कपड़े नहीं ला सका। बस वह देखते ही बरस पड़ी। विस्की के सुरूर में मुझे भी ताव आ गया और दो हाथ जमाने की बेवकूफ़ी कर बैठा। आपको हाथ नहीं उठाना चाहिए था साहब। जानता हूँ, गलती मेरी ही थी, लेकिन उसने मुझे घर से भगा दिया। पुलिस में रिपोर्ट करने की धमकी दी और कहा कि आज वकील से बातें करके तलाक के कागज तैयार कराएगी। अब तुम ही बताओ, क्या मेरी गलती इतनी बड़ी थी कि ऐसी सजा दी जाए? नहीं, आप सारी रात घर से बाहर ही रहे साहब। तो और क्या करता, वापस घर जाकर पड़ोसियों को तमाशा दिखाता।
मैंने तो रोजाना के इसी झगड़े की वजह से शादी ही नहीं की साहब, लेकिन मेरी पत्नी रोज रोज झगड़ा नहीं करती। आपको अपनी पत्नी से प्यार है? बहुत, लेकिन खूबसूरत होने की वजह से वह कुछ ज़्यादा ही घमंडी है और एक बार गुस्सा आने पर इस कदर आपे से बाहर हो जाती है कि भला बुरा कुछ नहीं सोच पाती, बस जो मन में आता है कर गुजरती है। तब तो आपको किसी भी तरह सुलह कर लेनी चाहिए, इससे पहले कि वह वकील से बातें करे। आप घर जाकर उसे समझाइए। अब यह भी नहीं हो सकता क्योंकि वह काम पर जाने के लिए घर से निकल चुकी होगी। कहाँ काम करती है? अब तक संजय समझ चुका था कि या तो ड्राइवर अखबार नहीं पढ़ता था और अगर पढ़ता भी था तो भी अखबार में छपी फोटो के आधार पर उसे पहचान नहीं पाया था। तुम्हें पता है कल एक बैंक में चोरी हो गई? उसने पूछा। टैक्सी स्टैंड पर ड्राइवर भाइयों को कहते सुना तो था कि निजामाबाद बैंक में कुछ घपला हो गया है। मेरी पत्नी भी उसी बैंक में काम करती है। तो फिर आप उसे बैंक में जाने से पहले ही क्यों नहीं पकड़ लेते? मैं सड़क पर तमाशा खड़ा करना नहीं चाहता, वह पुलिस को बुला लेगी। एक बार पहले भी ऐसा ही कर चुकी है, जबकि आज सुबह तो बैंक में काफी पुलिस होगी। आपकी समस्या वाकई टेढ़ी है, बहुत ज्यादा टेढ़ी है दोस्त, संजय उसे पूर्वता घिसता हुआ बोला। पिछली दफा उसने साफ साफ कह दिया था कि अगर मैं दोबारा शराब पीकर आया तो वह हमेशा के लिए इस किस्से को निपटा देगी। तब तो आपको जरूर कुछ करना चाहिए साहब, ड्राइवर सहानुभूति पूर्वक बोला। संजय जानबूझकर कुछ देर खामोश रहा। तुम्हें अपनी मुसीबत में फंसाना तो मैं नहीं चाहता दोस्त, अंत में वह हिचकिचाता सा बोला, लेकिन अगर तुम थोड़ी मदद करो तो मैं तुम्हारा एहसानमंद रहूंगा। फिक्र मत करो, तुम्हारे वक्त की पूरी कीमत भी मैं दूंगा। कीमत की बात छोड़िए, ड्राइवर उत्साहित स्वर में बोला, यह बताइए कि करना क्या है? मुझे एक तरकीब सूझी है। अगर मैं अपनी पत्नी को बैंक में दाखिल होने से पहले पकड़कर टैक्सी में सवार करा दूं, फिर टैक्सी को सड़कों पर इधर-उधर घुमाते हुए उसे समझाने की कोशिश करूं, तो शायद बात बन सकती है। आपकी तरकीब सही और दमदार लगती है, लेकिन वह किसी जंगली बिल्ली की तरह पेश आएगी, चीख कर पुलिस को बुलाने की कोशिश भी करेगी। ड्राइवर मुस्कुराया। पिछली खिड़कियों के शीशे चढ़े हुए हैं। पार्टीशन को नीचे गिराने के बाद पिछली सीट बक्सा सा बन जाएगी। आवाज आसानी से बाहर नहीं जा सकेगी, यहाँ तक कि मुझे भी ठीक से सुनाई नहीं देगा। यानी तुम सहयोग करने के लिए तैयार हो? जी हाँ, ड्राइवर ने गर्व से कहा। आप अपने घर को तबाह होने से बचाना चाहते हैं। इस नेक काम में अगर मुझे मुसीबत भी उठानी पड़ी तो उसके लिए भी मैं तैयार हूँ। आखिर आदमी ही आदमी के काम आता है। संजय निश्चिंत हो गया। अगर कोई अनहोनी न हो गई तो ड्राइवर उसका पूरा साथ देगा और उसकी टैक्सी पार्टीशन की वजह से पूरी तरह फायदेमंद साबित होगी। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, वह बोला। बैंक की ओर चलो। टैक्सी बैंक की ओर दौड़ने लगी। लगभग दस मिनट बाद वे बैंक के सम्मुख जा पहुंचे।
इमारत के बाहर सब कुछ सामान्य था। पुलिस की मौजूदगी का कोई चिन्ह वहां नहीं था। संजय के निर्देश पर प्रवेश द्वार के सामने से थोड़ा सा हटकर टैक्सी साइड में पार्क कर दी गई। दस बजने में पांच मिनट बाकी थे। संजय दाएं बाएं देखता इंतजार करने लगा। मैं कसम खा चुका हूं, वह बोला, अगर इस बार सुलह हो गई तो आइंदा कभी शिकायत का कोई मौका उसे नहीं दूंगा। तब तो उसे भी आपको एक और मौका देना ही चाहिए, ड्राइवर ने कहा। इसी उम्मीद पर मैं यह सब कर रहा हूं। तभी संजय को पुलोवर और वुलन स्कर्ट पहने तथा कंधे पर हैंडबैग लटकाए तनेजा की सेक्रेटरी शान से चलकर आती दिखाई दी। वह पिछले रोज की ही भांति सुंदर एवं आकर्षक नजर आ रही थी। वह आ रही है, उसने इशारा करते हुए कहा। आपकी पत्नी वाकई बेहद खूबसूरत है साहब, ड्राइवर प्रशंसापूर्ण लहजे में बोला। ऐसी पत्नी से तो किसी भी कीमत पर सुलह कर लेने में ही समझदारी है। तुम इंजन स्टार्ट करो, कहकर संजय ने दरवाजा खोला और ठीक उस वक्त जब वह दरवाजे के पास पहुंचने वाली थी, बाहर निकलकर उसके सामने खड़ा हो गया और बोला, अंदर बैठो। फिर इससे पहले कि बुरी तरह चौंक गई वह कुछ समझ पाती, उसे उठाकर कार की सीट पर डाला, खुद अंदर बैठा और दरवाजा बंद करके पार्टीशन नीचे गिरा दिया। टैक्सी पुनः दौड़ने लगी। सारा कांड इतनी फुर्ती और सफाई से हुआ कि किसी को पता तक नहीं चल सका। युवती ने ज्यों ही चीखने के लिए मुंह खोला तो संजय ने एक हाथ से फौरन उसका मुंह भींचा और दूसरी बांह उसकी पीठ में डालकर उसे स्वयं से सटा लिया। युवती उसका मुंह नोचने की कोशिश करने लगी। संजय देख चुका था कि रियर व्यू मिरर में उन्हें देखता ड्राइवर मुस्कुरा रहा था। युवती का मुंह दबाए संजय ने उसकी पीठ से उसकी बांह संभाल कर उसके हाथ पकड़ लिए। ध्यान से मेरी बात सुनो, वह बोला, इन हरकतों या चीखने से कोई फायदा नहीं होगा। ड्राइवर मेरा अपना आदमी है। युवती का प्रतिरोध समाप्त हो गया। संजय ने उसके मुंह से हाथ हटा लिया। इस पागलपन का क्या मतलब है? वह हांफती सी बोली, क्या चाहते हो? मुझे कहाँ ले जा रहे हो? तुम्हारी जान बचाने के लिए पिछली रात किसी को सिर्फ इसलिए जान गंवानी पड़ी थी क्योंकि तुम्हारी तरह वह भी कुछ उलझा हुआ था। युवती कोने में खिसक गई थी और इस खींचातानी में ऊपर खिसक आए अपने स्कर्ट को सीधा करने के बाद हाथ से बाल संवार रही थी। जानते हो मैं कौन हूँ? हाँ, बस नाम नहीं जानता। मेरा नाम मीनाक्षी महाजन है। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ मिस महाजन, संजय ने कहना आरंभ किया। संजय वर्मा नामक एक आदमी निजामाबाद बैंक में पाँच हजार रुपये लोन लेने गया था क्योंकि उसने राइटिंग असाइनमेंट पर शहर से बाहर जाना था। शहर से दूर रहने के उस पूरे अरसे में उसने स्वयं को अपने प्रत्येक परिचित से भी पूरी तरह दूर रखना था।
एक आदमी जो जानता था कि संजय इस ढंग से शहर से दूर जाने वाला था, ऐसे ही किसी सेटअप की ताक में था, क्योंकि वह बड़ी सफाई के साथ पचास लाख रुपए उड़ाना चाहता था। उसकी योजना सीधी सी थी। संजय से मिलते जुलते हुलिये वाले किसी आदमी को अपना साथी बनाकर उसने बैंक में नौकरी पर रख लेना था। इस मामले में यह परफेक्ट सेटअप था, क्योंकि संजय बीएसएफ में अकाउंटेंट रह चुका था और इस नौकरी के लिए वह पूरी तरह क्वालिफाइड था। उस आदमी की योजना के मुताबिक संजय वर्मा के डुप्लीकेट ने डिफेंस प्लांट पैरोल की रकम उड़ाकर गायब हो जाना था और पुलिस ने चोरी के इल्जाम में संजय वर्मा के पीछे पड़ जाना था। हो सकता है संजय वर्मा खुद को बेगुनाह साबित करने में कामयाब हो जाता तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उस सूरत में पुलिस ने एक ऐसे आदमी को तलाशना शुरू कर देना था जिसका न तो कोई नाम था, न कोई चेहरा और न ही कोई वजूद। या हो सकता है असली संजय वर्मा से यह अपेक्षा ही नहीं की गई थी कि वह खुद को बेगुनाह साबित कर पाएगा, या फिर हो सकता है षड्यंत्रकारियों ने उसे मारकर उसकी लाश गायब करके किस्सा ही खत्म कर देना था। खैर, योजना को अमल में लाया गया। षड्यंत्रकारियों ने संजय वर्मा के फोटो हासिल कर लिए। संजय वर्मा का डुप्लीकेट शायद बहुत अच्छा एक्टर भी था। उसका हुलिया संजय वर्मा जैसा बना दिया गया। हर एक पहलू पर इतनी बारीकी से गौर किया गया था कि संजय वर्मा के दस्तखत और बैंक अकाउंट नंबर तक को इस्तेमाल किया गया। ये दोनों चीजें उसकी लोन एप्लीकेशन पर मौजूद तो थी ही। संजय वर्मा ही बैंक में नौकरी करता रहा था। इसका एक और डॉक्यूमेंट्री प्रूफ बनाने के लिए बैंक में उसके अकाउंट में उसकी तनख्वाह का चेक जमा कराया गया। इसे असलियत का और ज्यादा रंग देने के लिए उसे यह सूचना लेटर द्वारा देना भी जरूरी समझा गया, लेकिन बैंक का कोई लेटर सीधा उसके असली एड्रेस पर भेजने की बजाय उसके लिए एक जाली एड्रेस का प्रबंध किया गया, संजय वर्मा के नाम से एक कमरा किराए पर लेकर, ताकि बाद में साबित करने में आसानी रहे कि संजय वर्मा का इरादा शुरू से ही बैंक में घोटाला करने का था, इसलिए उसने अपने असली एड्रेस की बजाय जाली एड्रेस बैंक को दिया था। तमाम तैयारियां कर चुकने के बाद सिर्फ आराम से बैठकर संजय वर्मा का शहर में वापस लौटने का इंतजार करना था, क्योंकि अगर उसके लौटने से पहले रकम गायब कर दी जाती तो संजय वर्मा आसानी से बड़ी ठोस एलिबाई पेश कर सकता था, जबकि उसके वापस लौटने पर वे पैरोल की रकम आसानी से उड़ा सकते थे और संजय वर्मा का डुप्लीकेट गधे के सिर से सींग की तरह गायब हो सकता था।
तनिक रुककर उसने टोका, तुम सुन रही हो? हाँ, सुन रही हूँ। योजना बड़ी होशियारी से बनाई गई थी और फुल प्रूफ भी नजर आती थी, लेकिन वे लोग भूल गए कि इत्तेफाक या संयोग एक ऐसी दमदार चीज होती है जिससे बनती बात एक पल में ही बिगड़ जाती है। बैंक द्वारा जाली पते पर लेटर भेजा गया, जहां मकान मालकिन ने not here लिखकर लेटर पोस्टमैन को वापस लौटा दिया। फिर योजना के मुताबिक संभवतः पोस्टमैन को ही अप्रोच करके लेटर सही पते पर फॉरवर्ड करा दिया गया। आइडिया अपनी जगह सही था और सही ढंग से अंजाम भी दिया गया, लेकिन गड़बड़ यह हुई कि जब वो लेटर सही पते पर पहुंचा, लगभग तभी संजय वर्मा शहर में लौट आया और अगर वह पूर्व निश्चित दिन वापस लौटता तो शायद आइडिया काम कर जाता। खैर, उसने लेटर पढ़ा और बैंक में उसकी बाबत पूछताछ करने पहुंचा। वहां दिनेश राज गुप्ता, जगमोहन तनेजा और तनेजा की सेक्रेटरी उसे मिले। सेक्रेटरी उसे देखते ही भौचक्की रह गई। उस पर इस प्रतिक्रिया की वजह थी वह संजय की फोटो तनेजा के डेस्क पर देख चुकी थी। इस स्टेज पर एक बार फिर इत्तेफाक पैदा हो गया। संजय को भी उस फोटो का पता चल गया। उसने फोटो उठाकर जेब में रखी और बैंक से आ गया। वह तनिक रुका, फिर बोला, इस कहानी में तनेजा मास्टरमाइंड है। वह जानता है संजय को शक हो गया है। फिर भी क्योंकि संजय की शहर में वापसी आखिरी जरूरत थी योजना के असल हिस्से को पूरा करने के लिए, इसलिए उसने संजय के डुप्लीकेट को आदेश दे दिया कि पैरोल की रकम फौरन उड़ा ली जाए। डुप्लीकेट ने इस काम को अंजाम दे दिया, लेकिन इस सारे सिलसिले की चेन में दो एक कमजोर कड़ियां भी थी जिन्हें दूर करना बेहद जरूरी था। मसलन दिनेश राज गुप्ता को ठिकाने लगाया जाना, सिर्फ इसलिए नहीं कि लोन विभाग इंचार्ज होने के नाते संजय की लोन एप्लीकेशन उसके पास थी और संजय बेगुनाही के दावे की पुष्टि कर सकता था, बल्कि इसलिए भी कि वह कल सुबह करीब 11 बजे संजय से बातें कर चुका था। तनेजा शुरू से ही जानता था कि गुप्ता को ठिकाने लगाना पड़ेगा, इसलिए उसने पहले ही संजय वर्मा के फ्लैट में उसकी रिवॉल्वर चुराकर अपने कब्जे में कर ली थी। गुप्ता के मर्डर में वही मर्डर वेपन होनी थी। संजय के खामोश होने के बाद भी मीनाक्षी कुछ देर चुप रही, फिर बोली, मुझे इस पर यकीन नहीं आता। तुम्हारी भलाई इस पर यकीन करने में ही है, संजय ने कहा, वरना तुम्हें भी इस दुनिया से जल्दी ही कूच करना पड़ेगा। कल तुमने मुझे उससे बातें करने के लिए अंदर जाते देखा था। तुम जैसी चश्मदीद गवाह को जिंदा रहने देना उसके लिए खतरनाक है। तुमने क्योंकि मेरा फोटो भी उसके डेस्क पर देखा था, इसलिए वह जानता है। तुम जरूर सोचोगी कि मर्डर होने और पैरोल की रकम की चोरी जाने से पहले ही मेरा फोटो उसके डेस्क पर क्या कर रहा था। तुमने डेस्क पर मेरा फोटो देखा था ना?
हाँ, इसलिए कल तुम मुझे बैंक में देखकर हैरान रह गई थी। हाँ, तुम्हारे चेहरे के हुलिये में तब्दीली के बावजूद मैंने तुम्हें पहचान लिया था। तब तो तुम्हारी जान वाकई बेहद खतरे में है। मीनाक्षी उपहासपूर्वक मुस्कुराई। मिस्टर संजय वर्मा, तुमने कहानी तो बढ़िया गढ़ी है, लेकिन मुझे इस पर जरा भी यकीन नहीं है। अगर आज तनेजा तुमसे फोटो के बारे में पूछताछ करता है तब भी यकीन नहीं आएगा? नहीं, क्योंकि फोटो गायब है, इसलिए पूछताछ तो वह करेगा ही। लेकिन उसे डर है कि तुम काफी कुछ जानती हो, इसलिए अगर वह तुमसे पूछता है कि क्या तुम जानती हो वो फोटो किसकी थी, तब मैं पूछ सकती हूँ। मीनाक्षी ने जवाब न देकर पूछा, तुम यह सब मुझे क्यों सुना रहे हो? तुम जवान और खूबसूरत हो, इसलिए जवानी में तुम्हें मरते मैं देखना नहीं चाहता। दूसरे, मुझे बैंक में काम करने वाले किसी ऐसे व्यक्ति की तलाश है जो मेरी मदद कर सके। सॉरी, इस काम के लिए तुम्हें किसी और को ट्राई करना होगा। और अब ड्राइवर से कहो कि वह टैक्सी रोक दे, मुझे उतरना है। उतरने से पहले आखिरी बात सुन लो, संजय बोला। मुझे यकीन है कि फोटो के मामले में जब तनेजा तुम्हारे साथ सख्ती से पेश आएगा तो तुम अपना इरादा बदल दोगी और तनेजा को उसके गुनाह की सजा दिलाना चाहोगी। अगर ऐसा हो जाता है तो मुझसे मिलना। मैं आज रात आठ बजे दीनशाह बिल्डिंग के सामने तुम्हारा इंतजार करूंगा। उसने पार्टीशन खटखटाया और ड्राइवर को रुकने का संकेत दे दिया। टैक्सी रुक गई। Good bye mister Verma, Meenakshi ने कहा और दरवाजा खोलकर उतर गई। संजय ने पार्टीशन ऊपर उठा दिया। अगले ही मोड़ पर मुझे भी उतार देना। कैसा रहा? ड्राइवर ने पुनः टैक्सी आगे बढ़ाते हुए पूछा। लगता तो है कि मान जाएगी, लेकिन मैं उस पर भरोसा नहीं कर सकता। मीटर देखकर भाड़े के अलावा पचास रुपए और देकर संजय एक बार फिर उसका शुक्रिया अदा करके मोड़ पर उतर गया। अगले आधा घंटे में एहतियातन दो टैक्सियां बदलने के बाद वह एक स्टोर में पहुंचा और जल्दी तथा तेजी से असर करने वाली बढ़िया ब्राउन हेयर डाई और शीशा खरीद लिए। एक सिनेमा हॉल के टॉयलेट में जाकर उसने बाल डाई किए। बीस पच्चीस मिनट बाद बाहर निकला तो उसके बाल ब्राउन हो चुके थे। मीनाक्षी को ड्रॉप करने के बाद हालांकि उसे यकीन था कि काफी हद तक उसे शीशे में उतारने में कामयाब हो गया था, फिर भी मीनाक्षी द्वारा पुलिस को उसके हुलिये के बारे में सूचित किए जाने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता था। इसलिए उसने अपने बाल डाई करके हुलिया थोड़ा और बदल दिया था। आंख के ऊपर और गाल पर चिपकी बैंडेड को उसने वैसे ही रहने दिया, क्योंकि जख्म के निशान को दिखाने की अपेक्षा ढके रखना ही ज्यादा ठीक था।
सड़क पर सिर झुकाए पैदल चलता संजय सोच रहा था। उसके पर्स में सिर्फ साढ़े पाँच सौ रुपये थे। उसी में गुजारा करना होगा, क्योंकि बैंक से रुपया निकालने जाने में बहुत ज़्यादा रिस्क था। वह सिर झुकाए फुटपाथ पर चलता रहा। जब किसी को अपनी ओर देखते पाता तो घबराहट में उसकी चाल खुद ब खुद तेज हो जाती। उसके पास न तो छुपने के लिए कोई सुरक्षित स्थान था और न ही जेब में पैसे इतने ज़्यादा थे कि अंधेरा होने तक टैक्सियों में बेमतलब घूमता रह सके। इस सोच विचार में फंसा वह बेबी कार्ट धकेलती जा रही एक औरत से टकरा गया। सॉरी बोलकर वह तेजी से आगे बढ़ गया। चंद क्षणों उपरांत पलटकर देखा तो औरत को अपनी ओर ही घूरते पाकर वह घबरा गया। वह पास की एक गली में मुड़ा और भागना शुरू कर दिया। दोबारा एक बंद सड़क पर पहुंचने के बाद ही वह बेफिक्री महसूस कर सका। वह थोड़ी दूर ही चला था कि मैले लिबास और मोटी नाक वाला एक शराबी और उससे आ टकराया। संजय ने उसे परे धकेल दिया। माफ कीजिए, शराबी उसके साथ चलता हुआ बोला, आप मुझे कोई नौकरी दिला सकते हैं? नहीं। शराबी उससे तनिक पीछे रहकर साथ चल दिया। मैं भीख नहीं मांग रहा हूँ साहब, मुझे नौकरी चाहिए। मैं इसमें कोई मदद नहीं कर सकता। तो फिर दस रुपए उधार दे दीजिए। नहीं, दफा हो जाओ। संजय कॉर्नर पर पहुंचकर ट्रैफिक लाइट ग्रीन होने का इंतजार करने लगा। शराबी अभी भी उसके साथ चिपका हुआ था। वहां खड़े अन्य लोगों को अपनी ओर घूरता पाकर संजय के पसीने छूटने लगे। सामने से एक मोटा पुलिस वाला डंडा हिलाता हुआ इधर ही आ रहा था। संजय ने पलटकर वापस जाने की कोशिश की जिधर से आया था। ठहरो, पुलिसमैन चिल्लाया। संजय रुक गया। पुलिसमैन ने शराबी की कलाई पकड़े उससे पूछा, यह आदमी आपको परेशान कर रहा था? संजय वहां से फूट लेना चाहता था। नहीं, उसने जवाब दिया, मुझे इसकी कई रोज से तलाश थी, इसे हवालात भिजवाता हूँ, लेकिन इसने कुछ नहीं किया है। आप इसे नहीं जानते, यह साला बड़ा पक्का चोर है। होगा, संजय उतावली से बोला, मेरा एक ज़रूरी अपॉइंटमेंट है, मुझे देर हो रही है, मैं चलता हूँ। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा, पुलिसमैन ने कहा। फिर शराबी से बोला, चुपचाप खड़ा रहना बे, वरना साले टांगे तोड़ दूंगा। और जेब से डायरी निकालकर पुनः संजय से मुखातिब हो गया। आपका नाम? राज कपूर। संजय जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोला, मैं करीमगंज में रहता हूँ, आज ही रात वापस लौट जाऊंगा। यहाँ किस जगह ठहरे हैं आप? होटल अलका। धन्यवाद, आप जा सकते हैं, पुलिसमैन ने कहा और डायरी जेब में रखकर शराबी को डांट लगाई। आज क्या किया है बे, किसी की जेब काटी है? संजय मुश्किल से दो कदम ही आगे बढ़ा था कि पुलिसमैन के शब्द सुनकर अनायास ही उसका हाथ अपने कोट की भीतरी जेब में चला गया।
अगले ही पल उसकी खोपड़ी घूम गई। जेब खाली थी। उसका पर्स, जिसमें उसकी कुल रकम के अलावा शिनाख्ती कागजात भी थे, पार किया जा चुका था और पार करने वाला प्रत्यक्षता यही शराबी था। संजय फौरन पलट गया। इस आदमी के पास मेरा पर्स है हवलदार। मेरे पास इसका कुछ नहीं है, शराबी गुर्राया। यह झूठ बोल रहा है हवलदार। मैं नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो। पुलिसमैन ने शराबी को मोटी गाली देकर चुप कराया। फिर उसकी तलाशी लेने लगा। उसकी पैंट की जेब में पर्स मिल गया। संजय ने फौरन पहचान लिया, पर्स उसी का था। यह आपका है? पुलिसमैन ने पूछा। हाँ, आपको पुलिस स्टेशन चलना होगा मिस्टर कपूर। मैं इसे जेब काटने के जुर्म में गिरफ्तार कर रहा हूँ। आपको रिपोर्ट लिखवानी होगी और पर्स मिलने की रसीद देनी होगी। पर्स आपको मिल जाएगा। अचानक गले पड़ी इस मुसीबत से संजय पर घबराहट सवार होने लगी। मेरे पास इतना वक्त नहीं है, मुझे पहले ही देर हो गई है, वह कठिन स्वर में बोला। यह पर्स इसका नहीं है, शराबी ने कहा, मेरा है। पुलिसमैन ने उसे थप्पड़ जड़ दिया। पर्स मुझे दो, संजय बोला, मैं बाद में आकर रसीद दे दूंगा। ऐसा कोई नियम नहीं है जनाब। संजय पर एक एक पल भारी गुजर रहा था। लोग उनके पास रुकना शुरू हो गए थे और पहचान लिए जाने का खतरा बढ़ता जा रहा था। ठीक है, मैं रसीद दिए देता हूँ। अभी मुझे पर्स में मौजूद चीजों की लिस्ट बनानी है। सुनो हवलदार, पर्स के इंतजार में अपना अपॉइंटमेंट मिस करके मैं पचास हजार का नुकसान नहीं उठाना चाहता। पर्स दो मुझे। पर्स इसका नहीं है हवलदार, तभी शराबी ने पुनः कहा। मैं पर्स खोलकर देखता हूँ, अभी पता चल जाएगा कि इसका मालिक कौन है। सुनो हवलदार, संजय उसकी बांह पकड़कर बोला, मुझे अपने बिजनेस फ्रेंड्स को लंच के लिए ले जाना है। पैसे निकालकर मुझे दे दो, पर्स अपने पास रखो, मैं बाद में थाने आकर रसीद देकर पर्स ले जाऊंगा। तभी दूर कहीं से सायरन की आवाज आती सुनाई दी। संजय के छक्के छूटने लगे। उसे लगा कि उसे पुलिस पकड़ने आ रही थी। जरा ठहरिए मिस्टर कपूर, हवलदार बोला, मैं पर्स को खोलकर चेक करता हूँ। और एक पल भी ठहरना फांसी के फंदे पर चढ़ने का सा मन करने जैसा था। ठीक है, तुम पर्स को रखकर चाटो, संजय क्रोध मिश्रित विवशतापूर्ण स्वर में लगभग चिल्लाता सा बोला, मैं जा रहा हूँ, बाद में आकर तुमसे निपटूंगा। वह पलटकर तेजी से चल दिया। ठहरो, अचानक पुलिसमैन जोर से चिल्लाया, पकड़ो। वह जान गया था कि पर्स का मालिक संजय वर्मा था, जिसकी पुलिस को जोर शोर से तलाश थी। अंजाम की परवाह किए बगैर संजय फुटपाथ को छोड़कर सड़क पर दौड़ते वाहनों के बीच गुजरता हुआ दौड़ा। इस प्रयास में टैक्सी से कुचला जाने से बचा और उसकी वजह से दो कारें आपस में टकरा जाने से बाल बाल बची। सड़क क्रॉस करके वह दूसरे फुटपाथ पर अंधाधुंध भागता चला गया। पुलिसमैन अपने मोटापे की वजह से पीछा नहीं कर पाया और खड़ा खड़ा सीटियां बजाने लगा।
संयोगवश उस वक्त आसपास न तो कोई पुलिसमैन था और न ही कोई पुलिस पेट्रोल कार थी। संजय जल्दी ही उस इलाके से सकुशल दूर पहुंचने में कामयाब हो गया। बड़ी भारी राहत महसूस करते हुए उसने अपनी जेबें टटोलनी आरंभ कर दी। चेंज और छोटे नोटों की शक्ल में उसके पास सिर्फ बारह रुपये साठ पैसे थे। पास ही एक घटिया सिनेमा हॉल का नून शो शुरू होने वाला था। संजय ने सबसे कम कीमत वाली साढ़े तीन रुपए की टिकट खरीदी और हॉल में चला गया। फिलहाल इससे ज्यादा सुरक्षित स्थान और नहीं हो सकता था। घुटन भरे माहौल में अपनी सीट पर बैठा वह सोचने की कोशिश कर रहा था, इस बखेड़े से कैसे निकला जाए। लेकिन वह सिर्फ इतना ही सोच पाया कि अब पुलिस के कब्जे में उसका पर्स था और वे लोग जान गए थे कि वह अपने बालों को रंग चुका था। नून शो के बाद उसने मैटिनी शो भी देखा। इस दफा वह कॉर्नर की सीट पर बैठा था। उसके बगल वाली सीट पर मौजूद आदमी इंटरवल के बाद ही कोट उतारकर कुर्सी की बाजू पर रखकर सो गया था। वह उस वक्त भी सीट में पसरा सो रहा था जब शो खत्म होने से कोई दो मिनट पहले ही लोग उठने शुरू हो गए थे। संजय ने अपना कोट उतारा, उसका कोट धीरे से उठाया और अपना कोट कुर्सी की बाजू पर रखकर खड़ा हो गया। वह धीरे धीरे उस तरफ के बाहर जाने वाले दरवाजे के पास जा पहुंचा और दरवाजा खोला जाते ही सबसे पहले बाहर निकल गया। तब तक अंधेरा अच्छी तरह फैल चुका था। वह तेजी से चल दिया। सिनेमा हॉल से दूर एक स्टोर में जाकर उसने टेलीफोन डायरेक्टरी में तनेजा के निवास स्थान का एड्रेस नोट किया और बस स्टॉप की ओर बढ़ गया। बस से उतरकर संजय पैदल चल दिया। ठीक छह मिनट बाद वह उस शानदार अपार्टमेंट हाउस में दाखिल हुआ जिसमें चौथे खंड पर तनेजा रहता था। लिफ्ट द्वारा ऊपर पहुंचकर कारपेट बिछे कॉरिडोर में मोड़ पर घूमते ही संजय को तनेजा के अपार्टमेंट का दरवाजा नजर आ गया। अचानक दरवाजा खुलता देखकर संजय फौरन उस आदमनुमा स्थान में छुप गया जिसमें उस फ्लोर पर बने अपार्टमेंट के बिजली के मीटर, मेन स्विच वगैरह लगे थे। कुछ एक सेकंड पश्चात ही दरवाजे की झिर्री से तनेजा के कमरे से निकलकर लिफ्ट की ओर जाती रजनी गुप्ता दिखाई दी। लिफ्ट नीचे जाने की आवाज़ सुनाई देने के बाद भी संजय ने करीब तीन मिनट इंतजार किया, फिर बाहर निकलकर तनेजा के दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खोलकर तनेजा प्रकट हुआ। कीमती ड्रेसिंग गाउन पहने और विस्की का गिलास हाथ में थामे वह मुस्कुरा रहा था। आओ संजय। संजय अंदर चला गया। अत्यंत विलासपूर्ण ढंग से सुसज्जित विशाल ड्राइंग रूम को देखकर उसे यूं लगा जैसे वह किसी बैंक असिस्टेंट मैनेजर के घर में नहीं बल्कि बैंक के मालिक के घर में खड़ा था। मैं पहली बार देख रहा हूँ कि बैंक का कोई असिस्टेंट मैनेजर भी इतने ठाट बाट से रह सकता है।
तारीफ के लिए शुक्रिया। तुम्हारे इस गाउन की किसी जेब में पिस्तौल भी है? हो सकती है। हमारी इस शतरंज की बाजी में अगली चाल क्या होगी मैं नहीं जानता, लेकिन तुम बाजी हार चुके हो। जानना चाहते हो क्यों? तनेजा मुस्कुराया। बताओ। तुम्हारे डेस्क पर मुझे जो फोटो मिली थी उसे अपने एक दोस्त के जरिए मैंने चेक कराया है। उस पर मेरी उंगलियों के निशान के अलावा जो दूसरे फिंगरप्रिंट्स मिले हैं वे उन प्रिंट्स से हूबहू मिलते हैं जो उस रेफरेंस लेटर पर पाए गए हैं जो तुमने मेरे पुराने एम्प्लॉयर को लिखा था। इस तरह मैं साबित कर दूंगा कि मर्डर और पैरोल की रकम चोरी होने से पहले ही मेरा फोटो तुम्हारे पास था, और मैं इससे इनकार नहीं करूंगा। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि नौकरी के लिए अप्लाई करते समय तुमने फोटो एप्लीकेशन के साथ ही दिया था? कहीं दूर से आती सायरन की आवाज संजय को सुनाई दी। पुलिस आ रही है, तनेजा बोला। मिस गुप्ता ने तुम्हें अलमारी में छुपते देख लिया था। नीचे लॉबी से फोन करके उसने मुझे बता दिया और मैंने पुलिस को सूचना दे दी। अब तुम आराम से बैठो। ड्रिंक लोगे? मुझे पुलिस के हवाले करने का पागलपन तुम नहीं करोगे तनेजा। मैं मानता हूँ कि तुम्हारी साजिश वाकई बहुत बढ़िया है, लेकिन जब मैं पुलिस को अपनी कहानी सुनाऊंगा तुम सफाई नहीं दे सकोगे। खैर, आज रात आठ बजे मुझे किसी से मिलना है, इसलिए पुलिस वालों को मेरा सलाम बोल देना। संजय समझ चुका था कि पुलिस के बारे में तनेजा ने झूठ नहीं बोला था, इसलिए वहां से फौरन फुट लेने में भलाई थी। वह दरवाजे की ओर बढ़ा ही था कि तनेजा ने गाउन की जेब से निकालकर पिस्तौल उस पर तान दी। पुलिस से बचकर भागने में तुम काफी मशहूर हो संजय, इसलिए तुम्हें गोली मारने में मैं बिल्कुल नहीं हिचकिचाऊंगा। ज्यादा से ज्यादा दो मिनट और लगेंगे पुलिस को पहुंचने में। सायरन की आवाज नजदीक आती जा रही थी। तनेजा की उंगली ट्रिगर पर कसी हुई थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी, लेकिन ऐनक के पीछे आंखें कांच की कठोर गोलियां सी चमक रही थी। तुम एक बात भूल गए हो तनेजा, डेढ़ मिनट रह गया है। एक ऐसी बात जो तुम्हारा पुलिंदा बांध देगी। तुम्हारी उंगलियों के निशान बेडरूम में मेरी अलमारी पर भी हैं, जो उस वक्त छूट गए थे जब तुम मेरी रिवॉल्वर चुरा कर लाए थे। विग चुराते समय मेरे सूटकेस पर भी तुम्हारी उंगलियों के निशान छप गए थे। मेरे दोस्त के पास उन फिंगरप्रिंट्स के फोटो हैं। संजय दोबारा ब्लफ करता हुआ बोला, अगर मैं 45 मिनट तक उससे नहीं मिला तो वह मेरा दोस्त अपने हल्फिया बयान के साथ कि वे प्रिंट्स उसे कहां से मिले थे बजरिए डाक पुलिस कमिश्नर को भेज देगा। उसने गहरी सांस ली। क्या तुम मुझे इतना बेवकूफ समझते हो कि अपनी सुरक्षा का ठोस इंतजाम किए बगैर मैंने यहाँ आना था? वह दरवाजे की ओर बढ़ने लगा। मैं जा रहा हूँ।
मुश्किल से दस फुट का वो फासला उसे हज़ारों मील लंबा प्रतीत हो रहा था। टांगों में कंपन था और दिल धाड़ धाड़ पसलियों में बज रहा था। सायरन की आवाज़ अब सुनाई नहीं दे रही थी। उसने डोर नोब घुमाकर दरवाज़ा खोला और बाहर निकल गया। तनेजा ने फायर नहीं किया। दरवाज़ा पुनः बंद करके कॉरिडोर में मोड़ पर पहुँचते ही लिफ्ट की ओर से आती आवाज़ें सुनाई दी। संजय पुनः उसी अलमारी नुमा स्थान में छुप गया। एसपी दिलीप राय चौधरी को अपने तीन मातहतों के साथ तनेजा के अपार्टमेंट की ओर जाता देखकर संजय सिहरन सी लेकर रह गया। अपार्टमेंट का दरवाज़ा खुलने और बंद किया जाने की आवाज़ें सुनते ही वह बाहर निकला और दबे पांव भागकर उधर पहुँचा जहाँ फायर स्केप की सीढ़ियाँ थी। उसने दरवाज़ा खोला और सीढ़ियों पर नीचे दौड़ता चला गया। मुश्किल से दो मिनट बाद वह इमारत के पिछवाड़े वाली नीम रोशन सड़क पर भागा जा रहा था। दीनशा बिल्डिंग से करीब सौ गज दूर सड़क की दूसरी साइड में एक बंद दुकान के दरवाजे से चिपका खड़ा संजय मीनाक्षी का इंतज़ार कर रहा था। उस स्थान पर अंधेरा था, इसलिए अपने देख लिए जाने का डर उसे नहीं था। दीनशा बिल्डिंग के सामने रोशनी थी और वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था। अगर मीनाक्षी ने पुलिस को सूचित कर दिया था और वे भी वहीं मौजूद थे तो पूरी तरह छुपे हुए थे। संजय आठ बजने के सात मिनट पर वहाँ पहुँच गया था और अब आठ बजकर तीन मिनट हो रहे थे। वह धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करता रहा। करीब पाँच मिनट बाद सड़क की दूसरी साइड वाले फुटपाथ पर सैंडलों की खटखट सुनाई दी। आवाज़ पर कान लगाए संजय सामने देखता रहा। एक स्त्री आ रही थी। उसने पहचाना, मीनाक्षी ही थी और अकेली थी। दीनशा बिल्डिंग के प्रवेश द्वार के सम्मुख आकर उसने अपनी बाईं कलाई ऊपर उठाकर रिस्ट वॉच में टाइम देखा, फिर वहीं टहलने लगी। संजय उसी तरह खड़ा रहा। पंद्रह मिनट बीत गए। एक गश्ती पुलिसमैन उसे घूरता हुआ वहाँ से गुजरा। मीनाक्षी वापस उधर ही चल दी, जिधर से आई थी। वह करीब 200 गज दूर पहुँच गई। जब संजय को पूरा यकीन हो गया कि उसका पीछा नहीं किया जा रहा था तो वह सड़क की अपनी ही साइड में रहकर धीरे धीरे उसके पीछे चल दिया। मीनाक्षी एक केमिस्ट की दुकान में घुस गई। संजय तेज़ी से आगे बढ़ा। उसे मीनाक्षी फ़ोन पर बातें करती दिखाई दी। जब वह बाहर निकली तो संजय सड़क क्रॉस करके उसके पास पहुँचा और उसकी बांह थाम ली। किसे फ़ोन कर रही थी? पुलिस को? तुम किसी पर एतबार नहीं करते? नहीं। फ़ोन किसे किया था? अपने उस फ्रेंड को, जिसके साथ डेट कैंसिल करके मैं यहाँ आई हूँ। तुम अभी आए हो? नहीं, काफ़ी देर से यही हूँ, लेकिन तुमसे मिलने से पहले यकीन कर लेना चाहता था कि तुम अकेली आई हो, संजय ने कहा और उसे मेन रोड से बगल वाली सड़क पर ले जाते हुए पूछा, क्या रहा? तनेजा ने फ़ोटो के बारे में पूछा था।
संजय ने नोट किया कि मेकअप की परत के नीचे उसका चेहरा तनावपूर्ण था। वह जानना चाहता था कि क्या मैंने कल उसके डेस्क पर रखी फोटो देखी थी। मीनाक्षी ने जवाब दिया, मैंने कह दिया कि देखी थी। तब उसने मजाकिया ढंग से पूछा, क्या मैं जानती हूँ कि वो फोटो किसकी थी? तुमने क्या बताया? यही कि मेरे विचार से फोटो उसी आदमी की थी जो कल बैंक में आया था। तुमने उससे यह कह दिया? संजय ने तीव्र स्वर में पूछा। हाँ, क्योंकि मुझे तब तक तुम्हारी कहानी पर यकीन नहीं आया था, लेकिन अब तो आ गया। मीनाक्षी की आंखों में भय झलक रहा था। तुम्हारे बुलाने पर मैं यहाँ आ गई हूँ। संजय उलझन में पड़ गया। वो तो मैं देख रहा हूँ, लेकिन तुम आई क्यों हो? क्या तुमने दिलीप राय चौधरी को फोन किया है? किसे? किसी को नहीं। मीनाक्षी बांह छुड़ाकर रुक गई। देखो, मैं तुम्हारे बुलावे पर यहाँ आई हूँ, लेकिन लगता है मैंने यहाँ आकर गलत किया है, इसलिए मेरा वापस जाना ही बेहतर होगा। जाओ। लेकिन वह हिली तक नहीं। उसके होंठ कांप रहे थे। संजय को लगा वह किसी भी क्षण रो पड़ेगी। मैं नहीं चाहता कि तुम चली जाओ और इस तरह चले जाना तुम्हारे अपने हित में भी नहीं है, वह बोला। यह सीधा सा गणित है मीनाक्षी। मुझे तुम्हारी जरूरत है क्योंकि तुम बैंक में काम करती हो और तुम्हें मेरी जरूरत है क्योंकि मैं ही इकलौता शख्स हूँ जो तनेजा को गुनाहगार साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ। जब तक तनेजा खुला घूम रहा है तुम महफूज नहीं हो, ठीक है ना? हाँ। तुम मेरी मदद करोगी? हाँ। मीनाक्षी ने मुस्कुराने की कोशिश की। क्या करना चाहते हो? तुम अकेली रहती हो? हाँ, मेरा अपना फ्लैट है। वहाँ खाने पीने का सामान है? हाँ, मैंने सुबह नाश्ते के बाद से कुछ नहीं खाया है। मुझे अपने फ्लैट में ले जाकर कुछ खिला सकती हो? हाँ, आओ टैक्सी पकड़ते हैं। नहीं, किसी ने मेरा पर्स मार दिया था, कहकर संजय ने कोट की भीतरी जेब थपथपा दी। फिर अंदर हाथ डालकर एक पर्स निकाल लिया और फिर हंसने लगा। क्या बात है? मीनाक्षी ने पूछा। यह पर्स करीब डेढ़ घंटा पहले मैंने एक आदमी का कोट चुराया था। यह पर्स भी साथ आ गया। संजय ने पर्स खोलकर देखा, उसमें करीब चार सौ रुपये थे। आओ टैक्सी पकड़ते हैं। टैक्सी मिलने में दिक्कत नहीं आई। पिछली सीट पर मीनाक्षी की निकटता और परफ्यूम की खुशबू महसूस करते हुए संजय ने पूछा, आज बैंक में क्या हुआ? दिन भर पुलिस का आना जाना लगा रहा। इंश्योरेंस कंपनी वाले लोग भी आए थे। शाम को तनेजा जल्दी ही चला गया था। उसने कोई असामान्य हरकत की थी? मैंने तो ऐसा नोट नहीं किया। मैं आज रात उससे मिला था। उसने मेरी जान लेने की कोशिश की थी। मीनाक्षी सिहर गई सी नजर आई। रजनी गुप्ता को जानती हो? संजय ने पूछा। हाँ, वह फुसफुसाती सी बोली। इस मामले में वह भी तनेजा के साथ शामिल है।
जब मैं वहां पहुंचा, रजनी उसके अपार्टमेंट से बाहर आ रही थी। तनेजा जैसे आदमी के लिए मर्डर और चोरी में शामिल होने की जरूर कोई तगड़ी वजह होनी चाहिए और रजनी गुप्ता जैसी महंगी लड़की भी उस तगड़ी वजह का हिस्सा हो सकती है। तुम्हारी राय में क्या वह खूबसूरत है? मीनाक्षी के स्वर में ईर्ष्या थी। उसे सही मायने में घरेलू लड़की मैं नहीं कहूंगा। मीनाक्षी विचारपूर्वक उसे देख रही थी। तुमने उसे तनेजा के अपार्टमेंट से निकलते देखा था? हाँ, और मेरा ख्याल है कि उसने मुझे कॉरिडोर में छुपते देख लिया था, लेकिन वह इतनी बढ़िया एक्ट्रेस है कि मेरे पास से गुजरते समय उसने यह जरा भी जाहिर नहीं किया। फिर नीचे लॉबी में जाकर उसने तनेजा को मेरे बारे में फोन पर बता दिया। नतीजा यह हुआ कि तनेजा पिस्तौल लिए इंतजार करता मिला। मीनाक्षी को गौर से सुनती पाकर संजय ने कहना जारी रखा, मैंने तनेजा को बताया कि उसके फिंगरप्रिंट्स मेरे फ्लैट में मौजूद है और मेरे एक दोस्त के पास उन प्रिंट्स की फोटो है। अगर मैं अपने दोस्त के पास वापस नहीं पहुंचा तो मेरा वह दोस्त प्रिंट्स की फोटोओं को पुलिस के पास भेज देगा, इसलिए उसने मुझे चला जाने दिया। लेकिन उसने ऐसा क्यों किया? तुम्हें जाने देने का मतलब है वह जानता है कि तुम खुद ही उन फोटोओं को पुलिस के पास भेज दोगे। हाँ, इस एंगल पर सोच विचार करने के लिए उसे वक्त की जरूरत थी और जब मैंने उसे यह धमकी दी उस वक्त पुलिस इमारत में आ चुकी थी। अब तुम उन प्रिंट्स का क्या करोगे? पुलिस को भेज दोगे? संजय मुस्कुराया। नहीं, क्योंकि ऐसे कोई प्रिंट्स हैं ही नहीं। तुमने उसे ब्लफ किया था? हाँ। तुम मुझसे बैंक में क्या कराना चाहते हो? लंबी खामोशी के बाद मीनाक्षी ने पूछा। क्या तुम अपने डेस्क पर ही मौजूद रहकर तनेजा की टेलीफोन कॉल सुन सकती हो? हाँ। गुड, मैं चाहता हूं तुम कल उसकी हर एक कॉल को ध्यान से सुनो। हो सकता है वह मेरे डुप्लीकेट को कांटेक्ट करे। अगर हमें उस आदमी का पता लग गया तो हम इस मामले की बखिए उखेड़ कर रख डालेंगे। लंच में जाकर तनेजा की डेस्क की तलाशी भी लेना। अगर तुम्हें उसके अपार्टमेंट की चाबी मिल जाती है तो मैं वहां जाकर तलाशी लेने की कोशिश करूंगा। और तुम खुद कल क्या करोगे? पता नहीं, मेरा ख्याल है कि कहीं कोई एंगल है जिसकी तरफ मेरा ध्यान नहीं जा पाया है। मैं उसका पता लगाऊंगा। मसलन कल शाम गुप्ता को ऐसी किसी बात का पता चल गया था कि वह मुझसे मिलना चाहता था। मेरे डुप्लीकेट ने खुद को मेरे जैसा साबित कर दिया। वह कोई प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट होना चाहिए। मैं इसी एंगल का पता लगाने की कोशिश करूंगा। तुम्हारा फ्लैट कितनी दूर और है? यही कोई दो फ्लांग।
ठीक है, बाकी रास्ता हम पैदल चलेंगे। वे टैक्सी रुकवाकर उतरे और भाड़ा चुकाकर चल दिए। सड़क सुनसान थी। संजय ने मीनाक्षी से उसके फ्लैट का नंबर पूछा और उसे आगे जाने दिया। चंद मिनट पश्चात जब वह फ्लैट में पहुंचा तो मीनाक्षी को किचन में काम करते पाया। संजय उसकी बगल में एक स्टूल पर बैठकर उसे देखने लगा। तुमने अपने बाल रंग लिए हैं? मीनाक्षी ने पूछा। हाँ, अब तुम ज्यादा अच्छे लगते हो। और कुछ मिनट बाद उसने आमलेट का ढेर और बटर टोस्ट एक प्लेट में उसके सामने रख दिए। संजय भूखमरों की तरह खाने लगा। प्लेट पर हाथ साफ करने के बाद उसने दो गिलास पानी पिया। पेट भरा? मीनाक्षी ने पूछा। हाँ। तुम्हारे गाल पर यह जख्म कैसे आया था? संजय ने गाल पर उंगली फिराई, फिर अचानक उछलकर खड़ा हो गया। हे भगवान, वह उत्तेजित स्वर में बोला, यह निशान, यह तो मेरी एलिबाई है। मीनाक्षी ने यूं उसे देखा मानो एकाएक वह पागल हो गया था। मीनाक्षी, संजय पूर्वता स्वर में बोला, इस निशान से साफ साबित होता है कि उस दौरान मैंने बैंक में काम नहीं किया था, क्योंकि मेरे डुप्लीकेट के गाल पर ऐसा निशान नहीं था। हो भी नहीं सकता, क्योंकि जब मैं निजामाबाद से गया था तब मेरे गाल पर भी यह निशान नहीं था, लेकिन अब है। कोई भी डॉक्टर चेक करके आसानी से साबित कर सकता है कि यह हफ्ता दस दिन से ज़्यादा पुराना नहीं है। इसका मतलब है पिछले दस दिन में बैंक का काम करने वाला आदमी मैं नहीं था। नहीं, मीनाक्षी सिर हिलाकर बोली, तुम्हारे इस तर्क में कोई दम नहीं है। क्यों? मेरे साथ आओ। संजय उसके साथ बेडरूम में पहुंचा। बेडरूम छोटा और मामूली था। मीनाक्षी ने ड्रेसिंग टेबल के सामने पड़े स्टूल की ओर संकेत किया, यहाँ बैठो, मैं तुम्हारे इस निशान को गायब करती हूँ। संजय स्टूल पर बैठ गया। मीनाक्षी एक हाथ उसके कंधे पर रखकर उसके चेहरे पर मेकअप करने लगी। मुश्किल से दो मिनट बाद बोली, अब जरा शीशे में देखो। संजय ने देखा, जख्म का निशान लगभग अदृश्य हो चुका था। यह मुश्किल काम नहीं है, वह बोली। कोई भी व्यक्ति जिसके पास मेकअप का सही सामान मौजूद हो, इसे पूरी तरह गायब कर सकता है। तुम समझ रहे हो ना? हाँ, संजय ने निराश से स्वर में कहा, निशान हो या ना हो, मुझे बैंक में काम करता रहा साबित किया जा सकता है। यानी जितनी देर मैं बैंक में रहता था, मेकअप से इस निशान को छुपाए रखता था, ताकि पेरोल की रकम की चोरी के बाद अगर मैं पकड़ लिया गया तो कह सकूं कि वह आदमी मैं नहीं था, क्योंकि रकम चुराने वाले के गाल पर जख्म का निशान नहीं था। हाँ।
अचानक मीनाक्षी एहसास करती प्रतीत हुई कि उसका हाथ अभी तक संजय के कंधे पर था और वह उससे सटी खड़ी थी। वह शर्माकर पीछे हट गई। बाथरूम में जाकर चेहरा साफ कर लो। नहीं, इसे यूं ही रहने दूंगा। पुलिस मुझे ऐसे आदमी के रूप में खोज रही है जिसके दाएं गाल पर जख्म का निशान है। इस तरह कुछ परसेंटेज तक उनके गुमराह होने की उम्मीद की जा सकती है। संजय खड़ा हो गया। खाने के लिए शुक्रिया मीनाक्षी, कल फिर मिलेंगे। तुमसे कहाँ कांटेक्ट किया जा सकता है? मैं खुद तुम्हें कांटेक्ट कर लूंगा। मीनाक्षी ने आह सी भरी। अभी भी भरोसा नहीं कर रहे हो? नहीं, पूरी तरह नहीं। अकेले ही लड़ोगे? हाँ, क्योंकि मैं नहीं जानता कि तुम तनेजा के लिए काम नहीं कर रही हो। ठीक कहते हो, वह कटुतापूर्वक बोली। मैं उसकी सेक्रेटरी हूँ, इसलिए मुझ पर एतबार नहीं किया जा सकता। उसका स्वर तेज हो गया। जाओ, कल क्या कभी भी मुझसे संपर्क करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, संजय ने कहा, लेकिन तुम बड़ी भारी गलती कर रही हो, और दरवाजे की तरफ बढ़ा। तभी मीनाक्षी के गले से ऐसी आवाज निकली मानो वह रुलाई रोकने की नाकाम कोशिश कर रही हो। आमतौर पर अनाथ किशोरों को अपनी देखभाल खुद करना जल्दी ही सीखना पड़ता है। मीनाक्षी के साथ भी यही हुआ। खूबसूरत लड़की के तौर पर हुए पहले तजुर्बे ने ही उसे जिंदगी भर के लिए कड़वा सबक सिखा दिया था। मीनाक्षी को वो सबक मिला था अनाथ आश्रम में, जहां उसे अपने माँ-बाप की मौत के बाद जाना पड़ा था और सबक सिखाने वाला था अनाथ आश्रम की अधेड़ संचालिका का बूढ़ा पति। खुद को उसकी हवस का शिकार होने से तो वह नहीं बचा पाई, लेकिन आत्मनिर्भर बनने के लिए दिन रात कड़ा संघर्ष करना जरूर आरंभ कर दिया। उसी संघर्ष का नतीजा था कि वह बैंक में नौकरी करके इज्जत से जी रही थी। मीनाक्षी ने अपनी यह कहानी बड़े ही सहज ढंग से सुनाई थी। उसमें न तो किसी से कोई शिकायत थी और न ही अपने या किसी और के प्रति नफरत का भाव। अकेली बेसहारा जवान और खूबसूरत लड़की को मुसीबतों और हादसों से गुजरना ही पड़ता है, यह एक हकीकत थी। उसकी यह हकीकत संजय को भी पसंद आई और इससे भी ज्यादा पसंद आई यह बात कि न तो वह हमदर्दी चाहती थी और न ही खुद को किसी से कमतर समझती थी। नाश्ते के बाद वह अपने काम पर चली गई थी, लेकिन जाने से पहले जो मुस्कुराहट उसके चेहरे पर थी उसमें एक मौन संदेश छिपा था, जिसका सीधा सा अर्थ था वह संजय को दिल दे बैठी थी। तभी संजय को पहली बार एहसास हुआ कि वह भी मीनाक्षी से प्यार कर बैठा था। हालांकि यह एहसास अपने आप में रोमांचक था, लेकिन संजय को कोई खास खुशी इसमें नहीं हुई। मौजूदा हालात में प्यार का चक्कर उसका सर्वनाश कर सकता था, खास तौर पर उस युवती का प्यार जो कि इस साजिश में शायद उतनी ही ज्यादा शामिल थी जितना कि खुद तनेजा शामिल था।
लेकिन इस हकीकत को भी वह झुटला नहीं पा रहा था कि मीनाक्षी ने उसे रात में अपने घर में शरण दी थी और यह जानते हुए दी थी कि ऐसा करना खुद उसके लिए भी बेहद खतरनाक था, क्योंकि पुलिस को उसकी तलाश थी। तो क्या उस पर भरोसा कर लेना चाहिए? इसके सिवा और चारा भी क्या था? संजय इसी उधेड़बुन में फंसा रहा। धीरे धीरे वक्त गुजरने के साथ साथ उसके मन में यह विचार जड़ जमाता चला गया कि मीनाक्षी पर भरोसा किया जा सकता था। उसकी बड़े वजह थी मीनाक्षी के फ्लैट में होते हुए भी उसका सुरक्षित होना। अगर मीनाक्षी वाकई तनेजा के साथ शामिल होती तो बैंक पहुंचते ही उसने तनेजा को उसके बारे में बता देना था और अब तक पुलिस यहाँ उसकी छाती पर आ चढ़ी होती। यह बात अपने आप में इतनी दमदार थी कि संजय उसे संदेह मुक्त करने पर विवश हो गया। दीवार घड़ी ने एक बजने की घोषणा की तो संजय ने राहत सी महसूस करते हुए बैंक में फोन करके मीनाक्षी से संबंध स्थापित किया। कोई खबर है? उसने पूछा। हाँ, मीनाक्षी ने जवाब दिया। तनेजा को एक कॉल मिली थी। उसका धीमा स्वर सतर्कतापूर्ण था, जो कि तुम्हारी डुप्लीकेट की हो सकती है। क्या मतलब? संजय ने उत्सुकतापूर्वक पूछा। फोन करने वाले ने कहा था कि वह नए स्थान पर है। उसने अपना नाम तो नहीं बताया, लेकिन उसका कहना था कि कोई खास बात हो गई थी, इसलिए तनेजा से फौरन मिलना चाहता है। उसने उस नई जगह का पता बताया था? हाँ, 78/20 फास्टेड रोड। यह जगह शहर के बाहरी भाग में है ना? हाँ। संजय की उत्सुकता अपनी चरम सीमा पर थी। वहां उसके पास रकम भी हो सकती है। हो सकती है। तनेजा उससे मिलने चला गया? संजय ने विचार पूर्वक पूछा। नहीं, वह अभी यहीं है। तुम क्या करना चाहते हो? मैं फॉरेस्ट रोड जा रहा हूँ। मेरे विचार से हमें पुलिस को बता देना चाहिए। नहीं। क्यों? पहले हमें सबूत तो मिले। अपना ख्याल रखना संजय, मीनाक्षी ने व्याकुलतापूर्ण स्वर में कहा। फिर संक्षिप्त मौन के पश्चात बोली, अब मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती। आज मैं जल्दी घर आ जाऊंगी। मेरी फिक्र मत करो। अगर रात आठ बजे तक तुम्हें मेरा फोन न मिले तो पुलिस को इत्तला कर देना। ठीक है। संबंध विच्छेद करके संजय ने सोचने की कोशिश की कि तनेजा को उसके डेस्क पर ही कैसे उलझाए रखा जा सकता था ताकि उसे फॉरेस्ट रोड जाने के लिए पर्याप्त समय मिल सके। जल्दी ही उसे एक तरकीब सूझ गई। डायरेक्टरी में ग्लोब इंश्योरेंस कंपनी के एक ऑफिसर का नाम देखकर उसने पुनः बैंक का नंबर डायल करके इस दफा तनेजा से संबंध स्थापित किया। तनेजा स्पीकिंग, दूसरी ओर से कहा गया। मिस्टर तनेजा, संजय माउथ पीस को रुमाल से ढककर बोला, ग्लोब इंश्योरेंस कंपनी से मैं डी के लाल बोल रहा हूँ। हम अभी एक अर्जेंट मैटर डिस्कस करना चाहते हैं।
आप अपने ऑफिस में रहेंगे ना? नहीं, मुझे जरूरी काम से कहीं जाना है, आपसे कल ही मिल सकूंगा। संजय मुस्कुराया। नहीं, इस मामले को कल तक नहीं टाला जा सकता, वह बोला। क्या हम फोन पर डिस्कस नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं। मैं जान सकता हूँ मामला क्या है। हमें संजय वर्मा का एक पत्र मिला है। संजय वर्मा का पत्र? क्या लिखा है उसमें? आपके विचार से क्या लिखा होगा उसमें? देखिए मिस्टर लाल, मैं बहुत मसरूफ हूँ, तनेजा तीव्र स्वर में बोला। मैं सारा दिन यहाँ बैठकर आपके सवालों के जवाब देता नहीं रह सकता। मैं सिर्फ अपने फर्ज को अंजाम दे रहा हूँ मिस्टर तनेजा। बात दरअसल यह है कि संजय वर्मा खुद को कानून के हवाले करके वायदा माफ गवाह बनना चाहता है। उसका कहना है कि इस मामले से आप भी उसके साथ शरीक हैं और वो रकम आपके पास है। क्या? यह बकवास है। अगर आपने मुझ पर बेहुदा इल्जाम लगाया तो मैं आप लोगों पर इज्जत हल्का का दावा ठोक दूंगा। नाराज मत होइए मिस्टर तनेजा, मैंने यह तो नहीं कहा कि हमें संजय वर्मा की बात पर यकीन है। मैंने सिर्फ यह कहा है कि आपसे बातें करनी है। ठीक है, आप कितनी देर में यहाँ आ सकते हैं? मैं एक टेलीफोन कॉल का इंतजार कर रहा हूँ, वो किसी भी मिनट आ सकती है। कॉल अटेंड करते ही आपके पास पहुंच जाऊंगा। ठीक है। संजय ने प्लंजर दबाकर लाइन डिस्कनेक्ट की और ग्लोब इंश्योरेंस कंपनी से संबंध स्थापित कर इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट मांगा। निजामाबाद बैंक से मैं तनेजा बोल रहा हूँ, दूसरी ओर से जवाब दिया जाने पर वह बोला। हमें कुछ एक ऐसी बातें पता चली हैं जिसका संबंध पेरोल की चोरी गई रकम से हो सकता है। उसने अपनी आवाज धीमी कर ली। इस बारे में फोन पर बातें नहीं की जा सकती। आप अपना कोई आदमी यहाँ भेज सकते हैं? Sure, right away sir. इतनी जल्दी नहीं, प्लीज। मैं करीब पौना घंटा बोर्ड की मीटिंग में मसरूफ रहूंगा, उसके बाद ही आप भेजिए। Right sir. आप बता सकते हैं कि किसको भेजेंगे ताकि मैं अपनी सेक्रेटरी को उसके बारे में हिदायत दे सकूं और आने वाले को इंतजार ना करना पड़े। मिस्टर परेशनाथ पवार आएंगे, वह ही इस केस की छानबीन कर रहे हैं। मेरा ख्याल है आप उनसे मिल चुके हैं। ओ यस, मैं मिस्टर पवार का इंतजार करूंगा। करीब 45 मिनट बाद। संजय ने लाइन डिस्कनेक्ट करके एक बार फिर तनेजा से संबंध स्थापित किया और माउथ पीस पर पुनः रुमाल रखकर बोला, Lal from Globe insurance company mister Taneja, आपको दोबारा तकलीफ देने के लिए माफ़ी चाहता हूँ। इस कॉल के चक्कर में मुझे देर लगेगी। मैं परेशनाथ पवार को आपके पास भेज रहा हूँ। आप उससे मिल चुके हैं ना? जी हाँ, तनेजा कराहता हुआ सा बोला और संबंध विच्छेद कर दिया।
संजय ने अपना कोट और नाइट कैप पहने और फ्लैट लॉक करके सीढ़ियों की ओर बढ़ गया। इमारत से निकलकर वह तेजी से चल दिया। जल्दी ही उसे टैक्सी मिल गई और वह फॉरेस्ट रोड की ओर रवाना हो गया। करीब 35 मिनट बाद वह मीनाक्षी द्वारा बताए गए पते पर पहुंच गया। मेन रोड से हटकर पेड़ों की आड़ में छिपा काठ का वह एक पुराना और खस्ता हाल सा तीन मंजिल मकान था। ऐसा लगता था बरसों पहले किसी शौकीन मिजाज आदमी ने उसे हंटिंग लॉज के तौर पर बनवाया था। संजय ने भाड़ा चुकाया और करीब 20 गज दूर स्थित मकान की ओर चल दिया। प्रवेश द्वार पर पहुंचकर उसने झिर्री से अंदर देखने की कोशिश की, फिर धीरे धीरे दरवाजे के पल्ले को पीछे धकेला। वो आवाज करता हुआ खुल गया। अंदर अंधेरा था। संजय ने दो कदम आगे बढ़कर आसपास निगाहें घुमाई। बाईं ओर एक दरवाजे के नीचे से रोशनी बाहर झांक रही थी। उसी दरवाजे के पीछे से एक आवाज आई, कौन? तनेजा? हाँ, संजय ने जवाब दिया। दरवाजा खोलकर पिस्तौल हाथ में लिए जो आदमी प्रकट हुआ, उसका ना सिर्फ कद बुत ही संजय से मिलता था, बल्कि चेहरे के लिहाज से भी इतनी समानता थी कि सही मेकअप के बाद आम आदमी को दोनों में आसानी से फर्क का पता नहीं चल सकता था। संजय को मानना पड़ा कि डुप्लीकेट के तौर पर वाकई सही आदमी को इस्तेमाल किया गया था। तनेजा की आवाज की सही नकल तुम नहीं कर पाए, वह आदमी मुस्कुराया। अगर किसी और ने यह बात कही होती तो मैंने उसका मुंह तोड़ देना था, संजय बोला। लेकिन तुम नकल और जालसाजी करने में एक्सपर्ट हो, इसलिए तुम्हारी बात का बुरा मैं नहीं मानूंगा। अंदर आओ। वह पिस्तौल से इशारा करके थोड़ा साइड में हो गया। संजय अंदर पहुंचा। फर्श पर सिर्फ दो पुरानी टूटी सी कुर्सियां पड़ी थी। छत में चारों ओर मकड़ी के जाले लटक रहे थे। धूल से अटे एक बल्ब से पीली मरियल सी रोशनी खस्ता हाल दीवारों पर पड़ रही थी। उस आदमी के चेहरे पर व्याप्त मुस्कुराहट संजय को खतरे का आभास दिला रही थी। खूब ऐश कर रहे लगते हो, संजय ने कहा। हाँ, लेकिन पचास लाख की वो रकम तुमने नहीं चुराई थी। तुम बेवकूफ हो। हाँ, मैं बेवकूफ हूँ, लेकिन तुम बकरे हो, बलि के बकरे। इस बात ने उसे ताव दिला दिया। उसने इतनी जोर से संजय को धक्का दिया कि उसका सिर एक दीवार से टकरा गया। तुम वाकई बलि के बकरे हो। बको मत, मेरा मुंह बंद कराने में तुम्हारा नुकसान है दोस्त, संजय अप्रभावित स्वर में बोला। तनेजा तुम्हें डबल क्रॉस करने वाला है। सारी रकम को वह अकेला ही हड़प जाना चाहता है। क्या बकते हो? तुम समझ रहे हो कि वह तुम्हारे साथ हिस्सा बांटेगा? यह जानते हुए भी कि तुम इकलौते आदमी हो जो साबित कर सकता है कि मैंने चोरी नहीं की, वह तुम्हें जिंदा रहने देगा। तुम उसके लिए बड़ा भारी खतरा हो, क्योंकि तुम कभी भी अपनी जुबान खोल सकते हो, उसे ब्लैकमेल करना शुरू कर सकते हो। इसलिए इस खतरे को वह हमेशा के लिए खत्म कर देगा। मेरे बाद तुम्हारा ही नंबर है।
लगता है तुम ज्यादा देर जीना नहीं चाहते। मेरी बात छोड़ो, यह बताओ तुम्हारे इस महल में फोन है? हाँ। तब तो मैं अभी साबित कर दूंगा कि तनेजा तुम्हें डबल क्रॉस कर रहा है। तुम ग्लोब इंश्योरेंस कंपनी फोन करके पता लगाओ कि insurance investigator mister Pareshnath Pawar Taneja से मिलने जा चुका है या नहीं। तनेजा ने घंटा भर पहले कंपनी में फोन किया था। जानते हो क्यों? वह तुम्हें पुलिस के हवाले करना चाहता है। तुम यह सब कैसे जानते हो? बैंक में तुम्हारे ही नहीं, मेरे भी रसूख हैं। बाहर चलो, उसने आदेश दिया। संजय कमरे से बाहर आ गया। पिस्तौल वाला ठीक उसके पीछे था। बाईं ओर घूमो। संजय ने वैसा ही किया। उस आदमी ने एक लाइट स्विच ऑन कर दिया। रोशनी में संजय ने देखा, प्रवेश हॉल खासा बड़ा था। दूर दूसरे सिरे पर एक टेलीफोन उपकरण दीवार में फिट था। संजय को करीब पांच फुट दूर खड़ा करके उसने फोन पर डायरेक्टरी इंक्वायरी से पूछकर ग्लोब इंश्योरेंस कंपनी का नंबर डायल किया। मैं निजामाबाद बैंक से बोल रहा हूँ, चंद क्षणों उपरांत वह बोला। मिस्टर तनेजा जानना चाहते हैं कि मिस्टर परेशनाथ पवार ऑफिस से चल दिए हैं या नहीं। कुछ एक पल खामोशी छाई रही। आपको यकीन है वह मिस्टर तनेजा से ही मिलने गए हैं? अंत में उसने पूछा। कहीं और तो नहीं गए? फिर दूसरी ओर से जो कहा गया था उसे सुनकर रिसीवर हुक पर लटका दिया। उसका चेहरा फक पड़ चुका था। अब तो यकीन आ गया कि तुम्हें बलि का बकरा बनाया गया है, संजय ने पूछा और जवाब का इंतजार किए बगैर बोला, रकम कहाँ है? बेहतर होगा कि रकम को अपने कब्जे में कर लो फौरन। यह सब तनेजा की उसी दगाबाज सहेली की हरकत है। वह एक एक शब्द पर जोर देता हुआ गुर्रा कर बोला, वही दो टके की बाजारू कुतिया यह करा रही है। कौन सहेली? संजय ने जल्दी से पूछा। किस कुतिया की बात कर रहे हो? वह हंसा। मैं तो समझ रहा था कि तुम्हें हर एक सवाल का जवाब मालूम है। मैं एक बात यकीनी तौर पर जानता हूँ, तुम्हारा नंबर लग चुका है। वे मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं पुलिस को सब बता दूंगा। तुम्हारे साथ दिक्कत है कि तुम दिमाग से काम नहीं ले रहे हो। असलियत यह है कि जाहिर तो यही किया जाएगा कि तुम्हें पुलिस के हवाले किया जाना है, लेकिन पुलिस तुम तक कभी नहीं पहुंचवाएगी। इसी मकान में या हाईवे पर ही कहीं तुम्हें ठिकाने लगा दिया जाएगा। चेहरे पर मुस्कुराहट चिपकाए उसे आगे बढ़ता देखकर संजय हंसा। तुम्हारे सिर पर मौत नाच रही है दोस्त। अचानक उसने पिस्तौल की मुठ से संजय की ठोड़ी पर प्रहार कर दिया। संजय ने अपना हाथ मुंह पर रखा तो खून से सन गया। तभी उसने दोबारा प्रहार किया। इस दफा पिस्तौल संजय की कनपट्टी से टकराई। प्रहार इतना वजनी था कि वह त्योराकर नीचे जा गिरा और उसकी चेतना जवाब दे गई।
होश में आने पर संजय ने स्वयं को गीले फर्श पर पड़ा पाया। उसे अपने सिर में हथौड़े से बजते लग रहे थे और गला बिल्कुल खुश्क हो गया था। फिर नीम अंधेरे में इधर उधर निगाहें दौड़ाने पर समझ गया कि फॉरेस्ट रोड के उसी मकान के किसी अन्य कमरे में था। उसने उठने की कोशिश की तो हाथों को मजबूती से पीठ पर बंधे पाया। अपनी हालत की परवाह न करते हुए उसने करवट बदली और पेट के बल उलट गया। फिर धीरे धीरे घुटनों के बल उठा और रेंग कर बंद दरवाजे के पास जा पहुंचा। बंधे हाथों से डोर नॉब घुमाने की कोशिश की तो पता चला कि दरवाजा लॉक था। ऐसा लगता था कि उसका डुप्लीकेट पिस्तौल लिए तनेजा का इंतजार कर रहा था। तनेजा से निपटने के बाद उसका किस्सा भी उसने निपटा देना था। इसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं थी। संजय नहीं जानता था उसके पास कितना समय था, फिर भी उसने कोशिश करने का फैसला कर लिया। सबसे पहले काम था अपने हाथों को आजाद कराना। उसने अपने कूल्हों को जोर से हिलाया। कोट की बाईं जेब में पड़े सिगरेट लाइटर का आभास पाते ही उसकी आंखें खुशी से चमकने लगी। डुप्लीकेट इतनी घबराहट और जल्दबाजी में था कि उसकी तलाशी लेने का विचार उसे नहीं आया था। गनीमत थी कि कोट के बटन भी खुले हुए थे। वह फर्श पर बैठ गया। इस प्रयास में कोट का सामने वाला दायां हिस्सा थोड़ा पीछे खिसक आया था। शरीर के ऊपरी हिस्से को बाईं ओर झुकाकर वह अपने बंधे हुए हाथों को कोट की दाएं जेब तक पहुंचाने में कामयाब हो गया। फिर उंगलियों से जेब के अस्तर को धीरे धीरे ऊपर खींचने लगा। थोड़ी देर तो लगी, लेकिन अंत में लाइटर उसके हाथ में आ गया। लाइटर को पीठ के पीछे फर्श पर रखकर जलाने की कोशिश की। पूरे पांच बार के प्रयत्न के पश्चात ही उसे जलाने में सफल हो सका। शेष कार्य और भी कठिन था। पर्याप्त सावधानी बरतने के बावजूद उसकी कलाइयां कई जगह से जल गई, लेकिन आखिरकार कलाइयों पर कसी रस्सी को जलाने में कामयाबी मिल ही गई। लाइटर की रोशनी में उसने कमरे का मुआयना किया। दरवाजे वाली दीवार के पास तीन पायों वाली मेज पर एक टेबल लैंप रखा दिखाई देते ही उसके दिमाग में मुद्दत पहले किसी उपन्यास में पड़ी तरकीब बिजली की भांति कौंध गई। उसने टेबल लैंप ट्राई किया, वो काम कर रहा था। दीवार में बने स्विच बोर्ड से उसने लैंप की डोरी के सिरे पर लगा शू बाहर खींच लिया। फिर लाइटर की सहायता से डोरी को उस स्थान पर जलाकर, जहां वो लैंप के निचले सिरे से अंदर गई हुई थी, लैंप से अलग कर लिया। वो करीब आठ फुट लंबी डोरी थी। शेष काम आसान था। डोरी की दोनों तारों को उसने करीब चार फुट की लंबाई तक अलग अलग कर लिया। फिर एक तार का इंसुलेशन जलाकर करीब छह इंच की लंबाई तक तार नंगी कर ली। उस नंगी तार को दरवाजे की डोर नॉब पर लपेटकर दूसरी तरफ वाले सिरे के इंसुलेशन को जलाकर करीब एक फुट की लंबाई तक तार नंगी कर ली और उसे दरवाजे के पीछे फर्श पर डाल दिया। मेज पर चढ़कर छत में लगा बल्ब निकाल लिया। वह देख चुका था, कमरे में एक कोने में पुरानी अखबार पड़ी हुई थी।
अखबार उठाकर दरवाजे के पास डाली और उसमें आग लगा दी। डोरी के शू वाले सिरे को हाथ में थामे स्विच बोर्ड के पास खड़ा फर्श पर पैर पटकता हुआ वह चिल्लाया, आग, बचाओ, आग लग गई, आग! भागते कदमों की आहट सीढ़ियों पर आती सुनाई दी। फिर वो आहट दरवाजे के दूसरी ओर आ पहुंची। की होल की चाबी घुमाई गई। बाहर से लाइट स्विच ऑन किया गया, जिससे कमरे का बल्ब चलता था। संजय दम साधे इंतजार करता रहा। जो ही दरवाजा खुलना आरंभ हुआ और एक पैर कमरे में रखा गया, संजय ने शू स्विच बोर्ड के प्लग में घुसेड़ दिया। स्विच पहले से ही ऑन था। तुरंत एक चीख उभरी, फिर अजीब सी ई ई की आवाज सुनाई देने लगी। अधखुले दरवाजे से संजय ने देखा, उसका एक हाथ दरवाजे के हैंडल पर रखा था और वह सिर से पांव तक बुरी तरह कांप रहा था। जल्दी ही चमड़ा जलने की गंध आने लगी। डुप्लीकेट के घुटने मुड़ गए, लेकिन वह दरवाजे से अलग नहीं हो पाया। करीब आधा मिनट और इंतजार करने के बाद संजय ने शू प्लग से बाहर खींच लिया। डुप्लीकेट फर्श पर जा गिरा। वह जिंदा था या मर गया, यह जानने के चक्कर में पड़ने की बजाय संजय उसकी जेबों की तलाशी लेने लगा। उसका पर्स हाथ में आते ही खोल कर देखा। उसमें मौजूद ड्राइविंग लाइसेंस के मुताबिक उसका नाम पीताम्बर दत्त था और वह निजामाबाद के ही एक उपनगर में रहता था। पर्स अपनी जेब में डालकर संजय ने शेष जेबों की तलाशी ली। एक अन्य जेब में पॉलीथीन की छोटी सी थैली में रखा प्रिंटेड कागज का एक टुकड़ा मिला। वो निजामाबाद रेलवे स्टेशन पर क्लॉक रूम में सामान जमा कराने की रसीद का एक हिस्सा था। जिस ढंग से उसे फाड़ा गया था उससे जाहिर था कि उसके दो या तीन हिस्से और थे। संजय ने अपना जूता उतारा और उसे उसी तरह जुराब के अंदर रखकर जूता पुनः पहना और बाहर निकल गया। लड़खड़ाता हुआ सा सीढ़ियां उतरकर वह नीचे फोन के पास पहुंचा। पुलिस हेडक्वार्टर से संबंध स्थापित करके बोला, 78 oblique twenty forest road की दूसरी मंजिल पर एक आदमी की लाश पड़ी है। दो बार यही दोहराकर रिसीवर वापस हुक पर पटका और बाहर निकल गया। ताजा हवा के झोंकों के स्पर्श से स्फूर्ति सी अनुभव करता वह मेन रोड की ओर चल दिया। सड़क पर ट्रैफिक नाम मात्र को ही था। जो ही शहर की ओर जाने वाली पहला वाहन आता दिखाई दिया, वह सड़क के बीचों बीच खड़ा होकर जोर से हाथ हिलाता हुआ उसे रुकने का इशारा करने लगा। वो एक खाली ट्रक था। सिख ड्राइवर ने साइड में ट्रक रोककर उसे घूरा। की गले भाई साहब? संजय भावनापूर्ण स्वर में जल्दी जल्दी बोला, मुझे शहर पहुंचा दो, बड़ी मेहरबानी होगी। पर त्वानू होया की है? तीन बदमाशों ने मुझे पीटा और मेरा स्कूटर छीनकर भाग गए। ड्राइवर के संकेत पर बगल में बैठे क्लीनर ने अपनी साइड का दरवाजा खोल दिया। संजय उसकी मदद से ऊपर चढ़कर उसकी बगल में बैठ गया। ड्राइवर ने ट्रक आगे बढ़ा दिया। आजकल जमाना ही खराब है, दिन दहाड़े लूट मार, खून खराबा आम बात हो गई है। ड्राइवर हमदर्दी जताता हुआ बोला, उना कोल कोई हथियार सी?
उन्होंने छोटे छोटे डंडे अपने पास छिपाए हुए थे, संजय ने कहा और रियर व्यू मिरर में अपना चेहरा देखने लगा। दोनों आंखें सूज गई थी, गालों पर भी सूजन थी, ऊपरले होठ पर खून लगा था, ठोड़ी पर एक इंच लंबा कट था। उससे बहा खून गले और कमीज के सामने वाले भाग पर जमा हुआ था। सामने से सायरन गुजाती एक पुलिस कार आ रही थी। वो उनकी बगल से तेजी से गुजर गई। हुन तुसी थाने जाओगे? ड्राइवर ने पूछा। नहीं, पहले एक फोन करके किसी को बुलाऊंगा, फिर कुछ और करूंगा। दस मिनट बाद जब वे एक हॉस्पिटल के पास पहुंचने वाले थे, संजय ने कहा, यहीं उतार दीजिए, बड़ी मेहरबानी आपकी। साडी कादी मेहरबानी बाबूजी, मेहरबानी तो ऊपर वाले दी है, ओही सबदा रखा है। ट्रक रुकते ही संजय नीचे उतरकर हॉस्पिटल की ओर चल दिया। पब्लिक टेलीफोन बूथ में जाकर उसने मीनाक्षी को फोन किया, लेकिन उसके फ्लैट में घंटी ही बजती रही। वह अभी घर नहीं लौटी थी। दस मिनट बाद दोबारा ट्राई किया तो जवाब में मीनाक्षी की आवाज सुनाई दी। संजय बोल रहा हूँ, वह बोला। संजय? मीनाक्षी का चहकता सा स्वर सुनाई दिया। कहाँ हो तुम? तुम्हारी फिक्र में मेरी जान सूखती रही है। संजय हॉस्पिटल के बारे में बताने के बाद बोला, तनेजा के आदमी ने मार मार कर मेरा हुलिया बिगाड़ दिया है। तुम्हें ज्यादा चोटें आई हैं? मीनाक्षी ने चिंतित स्वर में पूछा। नहीं, लेकिन हालत खस्ता है। मैं आ रही हूँ, मुझे गेट के पास मिलना। ठीक है। संबंध विच्छेद करके संजय ने अनीता पुरी को फोन किया। अनीता, वह बोला, संजय बोल रहा हूँ। ओह, how are you? Anita के स्वर में औपचारिकता का गहरा पुट लक्ष्य करके संजय की आंखें सिकुड़ गई।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।